नमस्कार मैं हूँ अमितेश और आप देख रहे हैं NBT Online और इस वक्त हम गाजीपूर के PG College Ground पर हैं इस Ground पर रोजाना, आर्मी की तैयारी करने वाले युवा, सीनियर सिट्जन्स और बच्चे वाक के लिए रोजाना आते हैं लेकिन कोहरे की वज़ा से visibility बहुत ही खराब है जिसके प्रतिफल यहां टहलने वालों की संख्या बेहत सिमित है इसके साथी साथ हम आपको बताएं तो मैट डिपार्टमेंट की जो रिपोर्ट्स आ रही है जो वेदर फोरकास्ट आ रहा है उसके हिसाब से अगर देखा जाए फॉग लाइट्स का इस्तमाल करते हुए गाडियों को चलाएं इसके साथ ही साथ अगर मेडिकल के लिहाज से कहें तो डॉक्टरों ने एडवाइज किया है ऐसे लोगों को जो की ऐस्थमा और रेस्पिरेट्री ट्रेक इंफेक्शन से प्रभावित हैं उनके लिए मौसम क पहले ही विंटर ब्रेक के लिए बंद है इस बीच सासन ने पहले से जो एनाउस्मेंट किया था कि परिशदी विद्याले विंटर ब्रेक के लिए 31 दिसंबर से 15 जनवर तक बंद रहेंगे वो भी आज से लागू हो जाता है अब इन सब के बीच किसानों के अगर बात की ज लेकिन साथ ही साथ कृषी वैज्यानिकों का मानना है कि किसानों को जो कृषी आधारित अडवाजरी है उस पर निगाह रखनी चाहिए अगर उनके खेत में लगी फसल पर पाले का दूस्प्रभाव आता है तो उन्हें कृषी वैज्यानिकों या संबंधित कृषी विभा उन्हें गादी पूर